इस वीडियो में हम देखेंगे एक सिंपल लेटर को पाइप लेटर में बदलते हुए कितना बढ़िया और आकर्षक लगता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Paw और इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैं धागे की मदद से लेटर का आउटलाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। धागे से काम करना मुझे इजी लगता है, इसलिए मैं धागे का ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ। इससे मैं आसानी से लाइन बना लेता हूँ और मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको धागे से लेटर की आउटलाइन करने में दिक्कत होता है तो आप स्केल का इस्तेमाल कीजिए, स्केल से भी बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, धागे से हम बहुत सारा काम कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं जो एक लेटर की साइज है उसे मैं दूसरे लेटर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ धागे की मदद से। आप देख सकते हैं कि मैं धागे को कैसा पकड़ा हूँ और दूसरे लेटर के लिए कैसे अप्लाई कर रहा हूँ, उस पर कैसे निशान लगा रहा हूँ। और धागे के बारे में मैं बात करूँ दोस्तों तो ये धागा पेंटर के लिए बहुत ही मददगार है। एक पेंटर के लिए एक ख़ास रोल अदा करता है ये धागा, क्योंकि हर पेंटर अपनी राइटिंग की शुरुआत धागे से ही करता है, क्योंकि उसे राइटिंग लिखने के लिए लाइन बनानी पड़ती है। पर ये धागा भी बेरंग है, इस पे लगे रंग के बिना। दोस्तों, इस धागे पर हम कलर लगाते हैं तभी जाकर ये जो है अपना निशान छोड़ता है। तो इस पर हम कलर कौन सा लगाते हैं ये आपको मैं बता दूं। मैं तो इस पर गेरू पाउडर ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ, पीली मिट्टी भी करता हूँ लेकिन उसको कम करता हूँ। चौक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसे भी मैं करता हूँ। तो धागे पर हम पीली मिट्टी, गेरू पाउडर या चौक का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, हमारे पास चौक या पेंसिल भी होना चाहिए, तभी हम राइटिंग का जो सर्कल शेप है, जो गोलाकार है, उसे दे सकते हैं। देखिए, मैं यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ अच्छे से गोलाकार को बनाने का। बहुत इजीली बना रहा हूँ धीरे धीरे, क्योंकि ये फ्री हैंड कर रहा हूँ तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो भी सकता है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब लेटर पर हम कलर करेंगे तब इसको सुधार सकते हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि लेटर के नीचे मैं अंडाकार शेप दे रहा हूँ, वो ताकि पाइप की जो निचला हिस्सा है वो बन सके। शायद आपको अभी समझ नहीं आ रहा होगा, लेकिन जब हम इस पर कलर करेंगे तब आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि हमने नीचे अंडाकार क्यों लगाया। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं सी का जो सर्कल है उसे ड्रॉ कर रहा हूँ बिल्कुल आराम से, और दो बार तीन बार पेंसिल चला रहा हूँ। ऐसी मेरी आदत है, दो तीन बार ही मैं ऐसा पेंसिल चलाता हूँ धीरे धीरे से। और मेरे सीनियर सर थे वो एक ही बार चलाते हैं, बहुत लोग एक ही बार में अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन मेरा आदत ही ऐसा बना है कि मैं दो बार तीन बार इस तरह से घिसता हूँ सर्कल बनाने के लिए, तभी मैं अच्छे से उस पर सर्कल बना पाता हूँ।
आप कैसे सर्कल शेप बना पाएंगे वो आप पर डिपेंड करता है। सर्कल शेप वाली बात हो रही है तो आपको मैं एक छोटी सी बात बता दूं, आप जब भी इंग्लिश लेटर लिखें तब उस पर सर्कल वाली राइटिंग जो आएगी आपकी सी, जी, क्यू या ओ, ये चारों शब्द सर्कल के हैं। तो जब सर्कल बनाते हैं हम इस तरह से सी, जी, ओ, क्यू लिखते हैं, तब हमें जो लाइन बना है हमारा सीधी लाइन जिस पर हमने ए बी सी लिखा हुआ है, उसी लाइन के मदद से उससे थोड़ा आपको पार करना चाहिए। उससे सर्कल को थोड़ा सा पार करते हैं लकीर से, तब वो जब दूर से देखते हैं ना तो वो छोटा नहीं दिखता, उसी टाइप का लगता है। अगर हम लाइन के अंदर ही रख देते हैं, जब दूर से देखते हैं तो ओ सी क्यू ये सब हमारा छोटा दिखता है दूर से। तो इस बात का भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारा स्केचिंग पूरा हो गया है। अब इस पर हम कलर करते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं कलर कर रहा हूँ ऑक्सफोर्ड ब्लू का। ये आयल पेंट है दोस्तों, ये जो लोहे पेंट करते हैं वही वाला आयल पेंट है। ये आसानी से मिल जाता है हार्डवेयर शॉप में। और इस पर हम जो ब्रश इस्तेमाल कर रहे हैं वो ब्रश है हमारा बैनर शेड ब्रश। ये भी वही हार्डवेयर दुकान पर मिल जाता है आसानी से, कहीं पर भी ये मिल जाता है। ये बैनर ब्रश मिलने में दिक्कत नहीं होता है। ब्रश मिलने में दिक्कत हो रही है तो बस वो सॉफ्ट ब्रश जिससे हम साइन बोर्ड लिखते हैं उसी में दिक्कत हो रहा है। कहीं पर भी अच्छे से वो ब्रश नहीं मिल रहा है। अब मुझे भी वो ब्रश मिलना मुश्किल हो गया है, जहाँ मैं ख़रीदा था वहाँ अब नहीं मिल रहा है दोस्तों। आप लोगों का बहुत कमेंट आता है ब्रश के लिए, आप बहुत बहुत पूछते हैं, तो सॉरी दोस्तों, मैं आपको ब्रश सॉफ्ट ब्रश नहीं दिला पा रहा हूँ क्योंकि कहीं पर मिल नहीं रहे हैं। इसके लिए आप मुझसे नाराज़ मत होना। आप बने रहिए हमारे साथ और हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए। हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और हाँ, कमेंट करते रहिएगा। आपका कमेंट हमें बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों, ये जो मैं पाइप लेटर बना रहा हूँ उस पर मैंने तीन कलर इस्तेमाल किया है, आपको नज़र आ ही रहा होगा। एक जो है ऑक्सफोर्ड ब्लू, दूसरा है वाइट कलर और तीसरा हमारा ब्लैक कलर। तो इन तीनों कलर की मदद से मैं इसको पाइप लेटर का शेप दे पा रहा हूँ। शायद ये आपको लग रहा ही होगा पाइप टाइप का। ऐसे मैं इस लेटर को बनाने का पूरा कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। इस तरह के लेटर लिखने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, लेकिन जब हम इस तरह के लेटर लिख लेते हैं तो मन में बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है। अगर हम ऐसे बहुत खूबसूरत अलग-अलग टाइप के लेटर अगर दुकान पर, शटर पर या किसी वॉल पर लिखते हैं तो वो बहुत दिन तक रहता है। इसी से जो है ना हमारा नाम बनता है। और हम पेंटर लोगों का एक आदत है, जहाँ पर भी हम अच्छे से काम करते हैं या अच्छा ना भी करें, वहाँ पर अपना नाम और नंबर छोड़ कर आते हैं। नाम छोड़ते हैं तो इससे पता चलता है कि ये पेंटर का काम इस तरह है करके। अगर किसी व्यक्ति को अच्छा लगा हमारा काम तो हमारे नंबर देखकर वो कॉल करता है। इसी तरह से हमें काम मिलता है, काम का ऑर्डर मिलता है। दोस्तों, अक्सर ये होता है, हम काम तो सीख लेते हैं पेंटिंग का, लेकिन हमें कोई काम नहीं मिलता। तब हमें लगता है कि बेकार हमने पेंटिंग सीखा। शुरुआत में हमें भी ऐसा लगता था, जब हमने सीखे थे तब हमें काम नहीं मिलता था, लेकिन हम अपने काम पर अच्छे फोकस किए, काम करते गए और जहाँ भी करते थे थोड़ा लगन लगाकर, थोड़ा धैर्य से, आराम से करते थे, अच्छे से करते थे। उसी का फल है कि आज हमें काम मिल रहा है और इसी काम से जो है हमारा परिवार चल रहा है दोस्तों। इस पाइप लेटर राइटिंग में दोस्तों कलर मिक्सिंग का बहुत अहम रोल है। जब तक आपको ना लगे कि ये पूरा राउंड शेप हो गया है, इसका आकार गोलाकार बन गया है, तब तक आपको इस पर मिक्स करते रहना पड़ता है। बार-बार इस पर वाइट कलर और ब्लू कलर का परत लगाते रहना पड़ता है। देखिए, कम से कम मैंने इस बार इसमें तीन-तीन बार वाइट और ब्लू का कलर परत बाई परत लगाया, तब जाके ये जो है राउंड शेप में बन पाया है। एक ही बार में भी बन जाएगा अगर हम डेली इस तरह से लिखें तो ब्रश अच्छे से चला सकते हैं। लेकिन इस तरह की लेटर हम ज़्यादातर नहीं लिखते। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह से पेंटिंग से रिलेटेड जानकारी युक्त वीडियो मिलती रहे।